भारत के सबसे रोमांचक गेमिंग प्लेटफॉर्म विंजो पर हैं 70 से भी ज्यादा गेम्स। तो खेलो अपने मनपसंद गेम्स और रोज जीतो करोड़ों के इनाम। Download now from WinzoGames dot com.
Game में वित्तीय जोखिम शामिल है और इसकी आदत लग सकती है। जिम्मेदारी और अपनी जोखिम पर खेलें।
अवैध खनन को रोकना चाहिए सरकार को, क्योंकि सरकार की आय का सबसे बड़ा स्रोत है ये। अगर अवैध खनन को नहीं रोका गया तो सरकार को बहुत राजस्व की हानि होगी। बहुत पैसा खर्च हो गया है, लेकिन इतना पैसा खर्च होने के बाद में भी पीने के पानी का स्थायी रूप से समाधान नहीं हुआ। अवैध खनन का है, तस्करी का मामला है, पोस्ट डोडा है, अफीम है, ये जो हो रहा है ये इस पे जिस प्रकार से अंकुश होना चाहिए, लगना चाहिए, वैसे नहीं हो रहा। आज जिस प्रकार से यहाँ तेल मिला है, गैस मिला है, कोल मिला है, ये इससे जो आय हो रही राज्य सरकार को, उसमें बाड़मेर जिले के विकास के ऊपर पैसा जितना खर्च होना चाहिए उस हिसाब से नहीं हो रहा। उसमें से बाड़मेर जिले को भी पैसा मिलना चाहिए विकास के लिए। का उद्घाटन था, मुख्यमंत्री के सामने मैंने ये बात रखी थी, स्थानीय लोगों को रोजगार मिलना चाहिए, और इन्होंने कहा भी था कि स्थानीय लोगों को रोजगार देंगे केरन वालों ने, लेकिन फिर भी अभी तक उसके ऊपर जिस प्रकार से एक्शन होना चाहिए, जिस प्रकार से लोगों को प्राथमिकता मिलनी चाहिए रोजगार में, उस प्रकार से प्राथमिकता नहीं मिल रही है।
मैम जी, जिस तरीके से अवैध खनन होता है उससे करोड़ों रुपए की सरकार को चूना लगता है। सरकार इन सब बातों को लेकर भी विशेष तौर से सोचनी नहीं, वरना वो पैसा कहीं ना कहीं डेवलपमेंट के लिए, चाहे आपकी विधानसभा में या कहीं और खर्च होता है। तो क्या सलाह देंगे और किस तरीके से यहाँ पर जो अवैध खनन होता है उसको लेकर क्या कहेंगे?
अवैध खनन को रोकना चाहिए सरकार को, क्योंकि सरकार की आय का सबसे बड़ा स्रोत है ये। अगर अवैध खनन को नहीं रोका गया तो सरकार को बहुत राजस्व की हानि होगी, और जब राजस्व ही प्राप्त नहीं होगा तो विकास के काम ठप हो जाएंगे। जनता की जो भी समस्या है, चाहे वो पीने के पानी की है, सड़क की है, स्कूल की है, सफाखाना की है, ये इनका समाधान नहीं होगा। तो इसलिए अवैध खनन को हर सूरत में रोका जाना चाहिए।
रेगिस्तान के अंदर इस समय मार्च अप्रैल का महीना है, पानी को लेकर लोगों में ज़बरदस्त तरीके से कहीं ऐसी काफ़ी सत्तर सालों में योजनाएं आ भी गई है, लेकिन ऐसे भी दूर दराज के इलाके हैं जहां पर पानी की समस्या है, तो उसको लेकर बजट में आपने आपकी ओर से क्या मांग की गई थी और पानी को लेकर गुड़ा लाने के लिए क्या प्लानिंग की गई है?
इस बाड़मेर ज़िले में किसी समय पीने के पानी की भयंकर समस्या थी, कहीं पानी था ही नहीं। तिहत्तर के अंदर जब मैंने यहाँ वकालत शुरू की थी, उस समय यहाँ रेलवे का इंजन था, उसमें एक टंकी आती थी पानी, वहाँ से मटकी ला करके पानी का गुजारा करते थे। ये बाड़मेर डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर की हालत थी। लेकिन बाद में प्रयास करने से धीरे धीरे पीने के पानी की व्यवस्थाएं हुई, लेकिन आखिर ज़मीन के अंदर जो ग्राउंड वाटर है वो दिनों दिन कम होता जा रहा है और उसकी क्वालिटी भी चेंज होती जा रही है। इसलिए बहुत पैसा खर्च हो गया है, लेकिन इतना पैसा खर्च होने के बाद में भी पीने के पानी का स्थायी रूप से समाधान नहीं हुआ। इसलिए पीने के पानी का स्थायी रूप से समाधान करने के लिए इधर तो इंदिरा गांधी नहर और इधर नर्मदा नहर, ये दो ही नहरें हैं, इनसे ही पीने के पानी की व्यवस्था होगी, तभी जाकर के पीने के पानी का स्थायी समाधान होगा। गुड़ामालानी विधानसभा पूरे क्षेत्र में नर्मदा नहर से पीने के पानी की व्यवस्था करनी है और नर्मदा नहर में पीने के पानी के लिए अलग से इसमें व्यवस्था कर रखी है, वो पानी उसके लिए रिजर्व है पीने के पानी के लिए, वो खेती में काम में नहीं लिया जाएगा। और अभी हाल ही में जायका के द्वारा गुड़ामालानी विधानसभा क्षेत्र के लिए तेरह सौ तिरसठ करोड़ रुपए की योजना स्वीकृत हो चुकी है, जिसका जल्दी ही डीपीआर तैयार कर दी जाएगी और डीपीआर तैयार होने के बाद उसका टेंडर लगा दिया जाएगा और फिर वर्क ऑर्डर दे करके जल्दी से जल्दी वो काम शुरू करेंगे, जिससे कि आने वाले समय में जो ये पीने के पानी की समस्या, इससे निजात मिले, लोगों को पीने का मीठा नर्मदा का नीर मिले।
हेमाराम जी, आप जब विधानसभा में जा रहे हैं, लगातार 10-15 दिन से एक्टिव है, लोगों की समस्याएं क्या है? क्या अधिकारी और कर्मचारी आम लोगों की समस्या का निवारण कर रहे हैं, चाहे वो कानून व्यवस्था को लेकर हो या बाकी समस्याओं को लेकर, जो निचले लेवल के अधिकारी है वो?
अधिकारी की जिम्मेदारी है कानून व्यवस्था को बनाए रखना। अगर कानून व्यवस्था में कहीं भी ढील है तो ये पुलिस प्रशासन की काम है, तो इसमें किसी प्रकार की ढिलाई नहीं होनी चाहिए। अधिकारी कर रहे हैं, लेकिन जिस प्रकार से जिस तरीके से होना चाहिए उस हिसाब से आज अवैध खनन का है, तस्करी का मामला है, पोस्ट डोडा है, अफीम है, ये जो हो रहा है ये इस पर जिस प्रकार से अंकुश होना चाहिए, लगना चाहिए, वैसे नहीं हो रहा। आज यहाँ से राजस्थान से बाड़मेर के सीमा के अंदर होते हुए गुजरात के अंदर बहुत बड़ी तादाद में शराब जा रही है। तो ये अगर पुलिस प्रशासन सक्रिय हो और तो ये अवैध तस्करी नहीं हो सकती, अवैध खनन भी नहीं हो सकता। तो पुलिस को और प्रशासन को दोनों को सक्रिय होना पड़ेगा और मजबूती से उनके खिलाफ कार्रवाई करनी पड़ेगी।
हेमाराम जी, जिस तरीके से तेल निकला था बाड़मेर ज़िले के अंदर, उसके बाद में एमपीटी में प्लांट लगा, रिफाइनरी लग रही है, क्या उसका फ़ायदा जितना बाड़मेर ज़िले के लोगों को रोज़गार के रूप में मिलना चाहिए था या कामकाज के रूप में मिलना चाहिए था वो कुछ मिला, या उसकी जितना सरकार को यहाँ की जो रॉयल्टी है वो लाखों करोड़ों रुपए देते हैं, उसके बावजूद भी बाड़मेर ज़िले को जितना लोगों को मिलना चाहिए था मिला, या फिर वही बाहर के लोग आकर ले जा रहे हैं? इस बात को लेकर क्या सोचते हैं? क्या सपना आपने भी देखा होगा उस वक्त क्या कि भाई यहाँ के लोगों की जीवन बदलेगा?
जिस प्रकार से यहाँ तेल मिला है, गैस मिला है, कोल मिला है, ये इससे जो आय हो रही राज्य सरकार को, उसमें बाड़मेर ज़िले के विकास के ऊपर पैसा जितना खर्च होना चाहिए उस हिसाब से नहीं हो रहा। उसमें से बाड़मेर ज़िले को भी पैसा मिलना चाहिए विकास के लिए, तब जाकर के इस बाड़मेर ज़िले का विकास होगा और सरकार के जो आय के स्रोत है ये भी बढ़ेंगे। रिफाइनरी के मामले में है और दूसरे रोज़गार के मामले में है, तो उसमें भी जितना रोज़गार यहाँ के लोगों को मिलना चाहिए वो नहीं मिल रहा है। ये प्रशासन को देखना है, सरकार को देखना है कि प्राथमिकता यहाँ के लोगों को ही रोज़गार के मामले में मिले। अगर बाहर के लोग यहाँ आकर के काम करेंगे, यहाँ के लोगों को रोज़गार नहीं देगा तो कानून व्यवस्था बिगड़ेगी और फिर कानून व्यवस्था बिगड़ी थी सरकार के ऊपर, ये सरकार की जिम्मेदारी है। सरकार को इस बात को गंभीरता से लेना चाहिए और यहाँ के लोगों को पहले भी जब मेडिकल कॉलेज का उद्घाटन था, मुख्यमंत्री के सामने मैंने ये बात रखी थी, स्थानीय लोगों को रोज़गार मिलना चाहिए और इन्होंने कहा भी था कि स्थानीय लोगों को रोज़गार देंगे केरन वालों ने, लेकिन फिर भी अभी तक उसके ऊपर जिस प्रकार से एक्शन होना चाहिए, जिस प्रकार से लोगों को प्राथमिकता मिलनी चाहिए रोज़गार में, उस प्रकार से प्राथमिकता नहीं मिल रही है। इसलिए ये भी मुद्दा बहुत गंभीर है, इस पर भी अभी सोचने की ज़रूरत है और स्थानीय लोगों को रोज़गार देने की आवश्यकता है।
ये विधायक hemaram चौधरी है, एक बार फिर से अपने बेबाक बोल जनता की जो आवाज़ थी उन्होंने उठाई है, चाहे वो रोजगार को लेकर हो या कानून व्यवस्था को लेकर हो या जो खनन के लिए राशि है उसको डेवलपमेंट के लिए खर्च की जाए। और सबसे बड़ी जो मांग है, जितना पैसा बाड़मेर जिले से सरकार को तेल के लिए मिल रहा है उसका एक हिस्सा बाड़मेर जिले के विकास के लिए ज़रूर सरकार को खर्च करना चाहिए। दिनेश बोरा, बाड़मेर, rajasthan Tak.
न्यूज़ तक को best digital media news channel category में मिला सिल्वर ट्रॉफी।